अबिनेतरी रवीना टंडन ने अपने अभीने की दम पर बॉलिवुड में विशेश पहचान बनाई इसी कारण नब्डे की दशक में उनकी गिंती बॉलिवुड की टॉप एक्ट्रिस में से होती है उन्होंने अपने टाइम में जितनी सिल्मे बॉलिवुड को दी वो अपने आप में बहुत बड़ी सौगात थी और बॉलिवुड की ये अभिनेतरी लव अफेर के कारण भी सुल्खियों में रह चुकी है खबरो के अनुसार रविन टंदन एक बॉलिवुड अभिनेतर के प्यार में तो डिप्रेशन में चली गई थी और ये अभिनेतरी और कोई नीब बॉलिवुड के सिंगम यानि की आजे देवचिन है रवीना टंडन और आजे देववन ने 90 के दशक में कई सिल्वों में एक साथ काम किया था खबरों के अनुसार इसी दौरान रवीना टंडन जे देववन को अपना दिल दे बैठी थी अभीनेत्री रवीना टंडन आजे देववन से शादी भी करने के लिए तयार हो गई थी लेकिन आजे देववन उस समय करिश्मा कपूर को पसंद करते थे इस कारण उन्होंने रवीना टंडन को इंकार कर दिया था बताया जाता है कि ये बात रवीना टंडन सेहन नहीं कर पाई और डिप्रेशन में चले गई थी बॉलीवट की ये एक्ट्रेस ने बाद में एक मशूर बिजनसमें से शादी कर ले थी और आज वो काफी जादा खुश है और बहुत सारी रियाल्टी शूज में हम उने को जज़ करते हुए देख सकते हैं अगर मैं आजे देवण की बात करो तो फूल और काटे से डेब्यू किया था आजे देवण ने उनकी ये फिल्म काफी सूपर डूपर हिट हो गई थी और आज भी बॉलीवूड में उनका जो एक नाम है वो आज भी है और बहुत सारी फिल्में उनकी लाइन अप है जैसे क अगर आप एक्साइटेड हैं सेंगम की अपकमिंग फिल्म के लिए तो प्लीज आप कॉमिंग सेक्शन में लेकर में ज़रू बताएं थांक्यू सो मच की बच्चिं टुड़ी इस फो मुझ